जय हिंद दोस्तों, आप सबों को मैं अपने YouTube channel only for student में स्वागत करता हूं। आप सबों को मैं आज एक ट्रिक्स का वीडियो लेकर के आया हूं जो कि संयुक्त राष्ट्र संघ से होगा और यहां से कंपटीशन के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी, इसका मुख्यालय कहाँ है और इसमें अस्थायी सदस्य देशों की संख्या कितनी है। तो ये सारी बातें मैं इस वीडियो में बताऊंगा, आप लोग बने रहेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी। तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। कब हुआ था? तो 24 अक्टूबर 1945 को जो है संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। और एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है संयुक्त राष्ट्र संघ में अस्थायी सदस्य देशों की संख्या कितना है, तो याद रखना वो पाँच है। कितना है? पाँच है संयुक्त राष्ट्र संघ में अस्थायी सदस्य देशों की संख्या। और उसके बाद है इसका मुख्यालय भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर है, तो याद रखिएगा न्यूयॉर्क में है। न्यूयॉर्क कहाँ पड़ता है? अमेरिका में पड़ता है। तो संयुक्त राष्ट्र की संघ की यदि स्थापना पूछा जाए तो वो आपको 24 अक्टूबर 1945 होगा। यदि संयुक्त राष्ट्र संघ में अस्थायी सदस्य देशों की संख्या पूछा जाए तो आपको पाँच होगा। और यदि मुख्यालय पूछा जाए तो वो आपको न्यूयॉर्क होगा। न्यूयॉर्क कहाँ पर है? अमेरिका में है। और न्यूयॉर्क किस द्वीप पर बसा है? तो मैनहट्टन द्वीप पर यह बसा हुआ है। इसको भी पॉइंट याद रखिएगा। अब आप आप सबों को मैं वो ट्रिक्स बताता हूँ जो कि एग्जाम में आप कंफ्यूज करते हैं कि कौन सा देश इसमें शामिल है और कौन सा देश इसमें शामिल नहीं है। इसका ट्रिक है, आपको थोड़ा अच्छा ट्रिक है। ये ट्रिक आपको रूबी चीनी खाकर अमेरिका में फंस गई। रूबी चीनी खाकर खाकर अमेरिका में फंस गई। यहाँ पर मेरे कहने का अर्थ ये नहीं है कि रूबी नाम की कोई लड़की होती है, तो ऐसा कोई बात नहीं है। याद रखने का एक ट्रिक्स है जिससे आप एग्जाम में जो है क्वेश्चन यदि यहाँ से पूछा जाए तो आप गलती वहाँ पर नहीं करें। आप गलत व्यू की दृष्टि से यहाँ पर नहीं देखिएगा। क्या ट्रिक्स बताए आपको कि रूबी चीनी खाकर अमेरिका में फंस गई। आप लोग को ऐसा ट्रिक रहना चाहिए जो कि याद रहे। इस, इस वर्ड को यदि आप लोग एक बार सुनिएगा तो खास करके याद रहेगा। वैसे लड़की का नाम यदि सुना जाता तो आपको वो ज़्यादा दिनों तक याद रहता है। तो सबसे पहले आप जान लेते हैं इसमें अस्थायी देश संख्या आपको पाँच बताए हैं। यहाँ पर रू जो देख रहे हैं ना, रू, रू से क्या हो जाएगा? रू से आपको हो जाएगा रूस। बी देख रहे हैं, बी से क्या हो जाएगा यहाँ पर? ब्रिटेन। क्या हो जाएगा? ब्रिटेन। अब यहाँ पर चीनी देख रहे हैं ना, चीनी से क्या हो जाएगा? चीन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर खाकर साइलेंट है, यहाँ आपको अमेरिका लिखा हुआ है, अमेरिका यहाँ हो गया आपको अमेरिका। कितना हो गया? रूस, ब्रिटेन, चीन, अमेरिका। आपको बताए थे कितना देश है? पाँच है। यहाँ पर फंस गई ना, फंस से क्या हो जाएगा? फ्रांस। तो पांच देश हो गया। तो आप सबों को मैं आप ही क्या बताया था कि रूबी चीनी खाकर अमेरिका में फंस गई, गई थी वहाँ पर घूमने उमने, चीनी खाई, लेकिन वहाँ पर क्या हुआ, चीनी खिलाकर उसको फंसा लिया गया। तो क्या बोले अभी, संयुक्त राष्ट्र संघ में अस्थायी सदस्य देशों की संख्या टोटल कितना है? पाँच है। पाँच याद रखना हमको, यही पाँच ही क्वेश्चन पूछा ही जाता है यहाँ से। जब भी कंपटीशन एग्जाम में कोई प्रश्न आते हैं यही पाँच लेकर के क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें से कौन अस्थायी सदस्य देश है या कौन नहीं है। अब है इसका स्थापना भी पूछा गया है कई बार एग्जाम में, 24 अक्टूबर 1945 को स्थापना हुआ। उसके बाद इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो मुख्यालय आपको न्यूयॉर्क में पड़ता है, और न्यूयॉर्क कहाँ पर है, तो अमेरिका में है। और अभी वर्तमान में यदि बात करें अमेरिका के राष्ट्रपति कौन है, तो राष्ट्रपति आपको जो बाइडेन है। और इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप थे, वो अभी हार चुके हैं, अब जो बाइडेन सत्ता में अमेरिका में है। और याद रखिएगा अमेरिका में राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? चार वर्षों का होता है। लेकिन यहाँ पर हम लोग यदि बात करें अपने इंडिया में, इंडिया में राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, लेकिन अमेरिका में चार वर्ष का ही होता है। अब आपको बताए हैं यहाँ पर ट्रिक कि रूबी चीनी खाकर अमेरिका में फंस गई। रूस से क्या हो जाएगा आपको रूस, बी से क्या हो गया ब्रिटेन, ब्रिटेन को ही हम लोग इंग्लैंड बोलते हैं, चीनी से क्या हो गया चीन, और यहाँ पर खाकर साइलेंट है अमेरिका से अमेरिका हो गया, फंस से फ्रांस हो गया। तो दोस्तों यदि आप सबों को यह ट्रिक्स का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आगे जरूर शेयर करें। तो मिलते हैं अगले ट्रिक्स के साथ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।